हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके ही चैनल Fantasy Doctor में एक बार फिर से। जो मैच हम इस वीडियो में आपके लिए कवर करने जा रहे हैं वो होने वाला है यहाँ पे RUR vs DAT के बीच जो फाइनल मैच होने वाला है Oman D20 का। इस मैच की वीडियो वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी एज ऑलवेज आपके लिए। इस वीडियो में आपके साथ स्मॉल लीग की टीम प्लस ग्रैंड लीग की तीन से चार ग्रैंड लीग की टीम देने वाला हूँ और आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन और फाइनल मैचेस अच्छे से एनालाइज करेंगे। तो उससे पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना बहुत जरूरी है, जिसका नाम है Fantasy Doctor. आपको स्क्रीन पे नाम लिखा हुआ दिखाई दे रहा होगा, सेम नेम से हमारा टेलीग्राम चैनल अवेलेबल है। पर आपको हमारे टेलीग्राम के जो रियल और ओरिजिनल चैनल है उससे कैसे जोड़ना है, आपको करना क्या है कि वीडियो के नीचे जहां कमेंट करते हो वहां आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे तो टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, then उसको आपको ज्वाइन कर लेना। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। अब आते हैं वीडियो के मेन पार्ट पे। फर्स्ट ऑफ ऑल बात की जाए तो ये फाइनल मैच है और RUR और DAT की टीम में आपको इन्वेस्टमेंट कैसा करने चाहिए, टीम कौन सी स्ट्रॉन्ग रहेगी। पर्सनली मेरे से पूछे तो मुझे ज़्यादा चांस लगता है कि RUR की टीम के जीतने के फाइनल के ज़्यादा चांस है। वो क्यों है आगे एनालाइज करके बताऊंगा आपको। इन्वेस्टमेंट इस मैच में आप मीडियम ही रखना, ठीक है। बाकी देखो बात की जाए जो वेन्यू रहने वाला है वो रहने वाला है वेन्यू रहने वाला है वो है अल अमीरत Cricket ग्राउंड ओमान का, जिस पर अब तक सारे मैचेस हुए हैं टूर्नामेंट में। और ऑन एन एवरेज आपको पता है यहाँ पे डेढ़ सौ के राउंड स्कोर आपको देखने को मिलता है, एक सौ चालीस, एक सौ पचास और एक सौ साठ के स्पेयर में आपको मैच स्कोर देखने को मिलता है जनरली। और यहाँ पे अगर बात की जाए तो वेदर वेदर फिलहाल क्लियर है, मैच आपको टाइम पे स्टार्ट होते हुए नजर आएगा और पूरा होते हुए नजर आएगा, रेन का फिलहाल कोई चांस नहीं है। और बात की जाए तो यहाँ पे एक्सपेक्टेड स्कोर बता दिया। और यहाँ पे अगर बात की जाए आते हैं यहाँ पे टीम ने अभी तक कितने मैचेस खेले टूर्नामेंट में सो फार, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ मैचेस खेले, जिसमें से टीम यहाँ पे पाँच मैच जीती और सिर्फ चार मैच हारी है। और जो कल सेमीफाइनल मैच था वो भी मतलब सुपर फोर का मैच था, वो भी टीम जीती है। और बात की जाए तो यहाँ पे हर मैच में टीम ने क्या स्कोर किया, एक सौ बावन, एक सौ चार, एक सौ पचपन, सौ, एक सौ पैंतालीस, एक सौ तैंतीस, निन्यानवे, एक सौ पैंसठ और एक सौ पैंतीस। टीम का स्कोर कभी भी एक सौ सत्तर से एक सौ पैंसठ से ऊपर नहीं गया, तो एक कभी भी टीम ने हाई स्कोर नहीं करा है। और बात की जाए और यहाँ पे नीचे तो आपको ये चीज़ समझ आती है। बाकी विकेट लॉस और विकेट टेकन और दो ऐसी चीज़ें जो आपकी बहुत हेल्प कर सकते हैं। विकेट लॉस्ट का मतलब यह है कि टीम अभी तक टोटल कितने मैचेस खेले आप काउंट कर सकते हो। यहाँ पे नौ मैचेस खेली है और छप्पन विकेट खोए हैं। छप्पन विकेट कैसे खोए हैं, पाँच और दस, पंद्रह और उन्नीस और नौ, अट्ठाईस और चौंतीस, अड़तीस, अड़तालीस, चौवन और दो, छप्पन। छप्पन विकेट खोए नौ मैच में। अगर नाइन से फिफ्टी इसको डिवाइड करोगे तो ये निकल के आता है ऑन एन एवरेज छः से सात विकेट पर मैच। तो एक टीम मैच में टीम छः से सात विकेट खोती है। तो कहीं ना कहीं टी ट्वेंटी ऐसे फॉर्मेट में छः से सात विकेट खोना काफ़ी विकेट खोना होता है। इसका मतलब यह है कि दूसरी टीम के बॉलर्स को यहाँ पे फ़ायदा मिल जाता है। विकेट टेकन के बारे में बात किया तो इनके बॉलर्स कितने विकेट लेते हैं, नौ मैचेस में पैंसठ विकेट ले, नौ से डिवाइड करोगे तो सात से आठ विकेट पर मैच। तो इनकी भले ही बैटिंग उतनी अच्छी नहीं रही हो पर बॉलिंग की इनकी टीम की अच्छी रही है और ये मेन रीजन है फाइनल में पहुंची इनकी टीम। बाकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो टीम की रह सकती है वो ये है। बाकी इनका जो एक बड़ा प्लेयर है जीशन मकसूद जो इंजर्ड हो गया था, अभी तक अवेलेबल नहीं है। बाई चांस किसी भी रीजन से अवेलेबल होता है तो आपके लिए गेम चेंजर रहेगा, क्योंकि ओमान की जो इंटरनेशनल टीम है उसका कैप्टन भी जीशन मकसूद है और इनकी टीम का कैप्टन भी मकसूद है। अगर ये आता है तो उनकी टीम स्ट्रांग हो जाएगी। तो अभी फिलहाल ये दो चार मैच, जो चौथा मैच है उसके बाद इंजर्ड हो गया था, उसके बाद अभी तक अवेलेबल नहीं है। बाकी अगर बात की जाए तो यहाँ पे पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जो टीम की रह सकती है वो ये है, के नवाज आपको ओपनिंग करते हुए नजर आएगा और बहुत ही अच्छी फॉर्म में था अभी तक टूर्नामेंट में रहा है सीजन में, और जिसमें एक सेंचुरी मारी जिसने लास्ट टू लास्ट मैच में 104 रन मारे थे not out, एक मैच में 47, एक में 49, सिर्फ एक मैच ऐसा रहा है एक रन जिसमें मारे थे जल्दी आउट, अदरवाइज हर मैच में 20, 25, किसी में 30, किसी में 40, तो एक सेंचुरी भी लगाई है। एज अ बैट्समैन अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन किया, इसलिए सेफ ऑप्शन आपके लिए रहने वाला है। खबर अली के बारे में बात की जाती है, टीम का कैप्टन रहने वाला है। अभी तक जो स्कोर किया छियासी, चौदह, चौदह, दस, आठ, जीरो, दो, छः, चौबीस। सो फार ये टूर्नामेंट अभी तक यहाँ पे खबर अली का स्कोर रहा है। और ध्यान रखना, कल वाले मैच से पहले खबर अली बैटिंग में बिल्कुल बेकार फॉर्म में था, एक मैच में भी यहाँ पे अभी तक अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया था खबर अली ने, बट लास्ट मैच में जो इनिंग खेली है game changing match winning 86 not out मारे 40 बॉलों में, चार ओवर बॉलिंग करी एक विकेट, और अभी तक हर मैच में तीन से चार ओवर कर रहा है और नौ विकेट अभी तक टूर्नामेंट में निकाल चुका है खबर अली। तो आपके लिए कैप्टनसी के लिए एक अच्छे पिक बन सकता है। और साथ ही साथ जो इंटरनेशनल टीम है ओमान की, उसका भी इंपॉर्टेंट प्लेयर अभी रिसेंट जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप गया है ना, उसमें बता दो कौन कौन से प्लेयर आपको देखने को मिले थे, जिसमें खबर अली था, फयाज भट्ट था, ये दो प्लेयर आपने वहाँ देखे होंगे। बाकी अभी रिसेंट इंटरनेशनल जो वनडे मैचेस रहे थे उनमें देम्बा भी खेला था। बाकी बोलूँगा खबर अली इनकी टीम से बेस्ट ऑप्शन रहेगा, क्योंकि बहुत एक्सपीरियंस है, आज से नहीं काफ़ी लंबे टाइम से ओमान के लिए इंटरनेशनल लेवल पे खेल रहा है। बाकी एस जाग अब आज वाले मैच में लास्ट मैच में फॉर्म में भी आ चुका है, तो कहीं ना कहीं कैप्टनसी के लिए सेफ ऑप्शन आपके लिए बन जाता है। एक्स अगर ने भी अच्छी बॉलिंग करी है, तीन से चार ओवर ऑलमोस्ट हर मैच में कर रहा है और अभी तक ग्यारह विकेट सोफा टूर्नामेंट में निकाल चुका है। बैटिंग में किसी मैच में तीन, किसी में दस, किसी में तेरह, किसी में छब्बीस, किसी में दस, किसी में तेरह, किसी में इक्कीस, तो अभी तक जो देखोगे तो छब्बीस से ऊपर स्कोर किसी पर मैच में किया नहीं है। टीम में एज अ प्लेयर जरूर ले सकते हो, क्योंकि बॉलिंग में विकेट भी निकाल लेता है, एक दो एक आधा विकेट आपको निकाल के दे सकता है, साथ ही बैटिंग में दस पंद्रह रन करके दे सकता है। आर करुणा रत्ने के बारे में बात किया तो अभी तक इसका भी टूर्नामेंट अच्छा रहा, जिसमें दो हाफ सेंचुरी लगाई, इकसठ और अट्ठावन रन की दो इनिंग्स खेली है। बाकी बीस बाईस रन ऑलमोस्ट हर मैच में स्कोर कर रहा है, तो इसलिए बैटिंग सेक्शन में आपके लिए सेफ ऑप्शन बन सकता है आर करुणा रत्ने। बाकी फयाज बट इंपॉर्टेंट बनेगा तो इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर है और साथ ही साथ सिर्फ छः ही मैच में नौ विकेट निकाल चुका है और चार से तीन से चार ओवर हर मैच में कर रहा है और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकता है, बट अभी तक बैटिंग से टूर्नामेंट में कुछ कंट्रीब्यूशन रहा नहीं है। सात रन अभी तक हाईएस्ट है, बट बैटिंग भी अच्छी करना जानता है फयाज बट, ध्यान रख के चलना और मेरे लिए इंपॉर्टेंट बनेगा यहाँ पे ग्रैंड लीग की एक टीम में चाहो तो वाइस कैप्टन से भी फयाज भट्ट को दे सकते हो। बाकी नेस्तर धम्बा के बारे में बात की जाए तो यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस देखोगे तो सिर्फ एक विकेट निकाल पाया और बॉलिंग भी कुछ खास रही नहीं है, बैटिंग से भी सिर्फ एक ही मैच पच्चीस रन मारे, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा आपके लिए।
उबैदुल्ला ने अगर बात की जाए तो एक दो मैचेस छोड़ के कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा, जैसे कि लास्ट मैच में चार ओवर में दो विकेट निकाले, उससे पहले चार ओवर में तीन विकेट निकाले। अगर इन मैचेस को हटा दोगे तो टूर्नामेंट में कुछ खास कंट्रीब्यूशन वैसे रहा नहीं था। उबैदुल्ला का सिर्फ एक आधा ही विकेट निकाला, बट अभी तक सोफा टूर्नामेंट में आठ विकेट निकाल चुका है यहाँ पे नौ मैचेस में, और कभी कभार बैटिंग से पाँच दस रन भी एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो उबैदुल्ला का ट्राई करना चाहो तो कर सकते हो, मेजोरिटी ऑफ ले लेके भी आएंगे लोग। बाकी ए सिरहा के बारे में बात किया तो तीन विकेट अभी तक सिर्फ टूर्नामेंट में निकाले, उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, अंडर नाइनटीन का प्लेयर है और सिर्फ एक मैच में जिसने तीन विकेट निकाले उसी में अच्छी परफॉर्मेंस की थी, अदरवाइज इसका कोई खास टूर्नामेंट नहीं रहा है। सुल्तान अहमद के बारे में अगर बात की जाए तो यहाँ पे सुल्तान अहमद पाँच, इक्कीस, सोलह, अठारह और सोलह, अदरवाइज बैटिंग ऑर्डर भी टीम ने काफ़ी नीचे कर रखा, तो उतना इंपॉर्टेंट विकेट कीपिंग में आपके लिए ऑप्शन नहीं रहने वाला। बाकी इमरान मोहम्मद के बारे में अगर बात की जाए तो सिर्फ एक मैच में इसने बैटिंग करी जहां एक रन मारा, तीन ओवर बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला, एक विकेट मिला, इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा उतना। वाई अश्विन पांड्या के स्टार्टिंग के चार मैच बहुत बढ़िया रहे थे, क्योंकि लास्ट स्टार्टिंग के चार मैचेस में सात विकेट निकाले थे। बाकी लास्ट दो मैचेस से सिर्फ टीम एक एक ओवर कराई, जो कि एक बहुत बढ़िया बॉलर है और विकेट नहीं मिल रहे। तो इसको मैं हाईली रिकमेंड करूँगा, आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, स्मॉल लीग में फिलहाल सेफ ऑप्शन नहीं है। बाकी चमिंडा लकमल लगातार तीन मैच में जीरो जीरो फिर तीन और एक, तो फ्लॉप रहा अभी तक पूरे टूर्नामेंट में। बाकी जीशन मकसूद के बारे में ऑलरेडी बता चुका हूँ, अगर आता है तो इस स्मॉल लीग में लेना, इवन कैप्टनसी के लिए सबसे बेस्ट पिक बनेगा। इंडिका की परफॉर्मेंस है लेसन, आप प्लेयरों के स्टैट्स चेकआउट कर सकते हो। अब इंपॉर्टेंट प्लेयर बोलोगे मेरे अकॉर्डिंग नवाज बनेगा, खवर अली बनेगा, जागरा बनेगा, फयाज भट्ट बनेगा, करुणा रत्ने को भी ट्राई कर सकते हो। पांच प्लेयर हो गए, सिक्स प्लेयर रहेगा उबैदुल्ला, और ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो पांड्या को। तो ये छह स्मॉल लीग में इंपॉर्टेंट प्लेयर आपके लिए रहने वाले हैं डाट की टीम से। अब RUR की टीम के बारे में बात किया तो RUR की टीम ने भी अभी तक फिलहाल टूर्नामेंट में नौ मैचेस खेले हैं, जिसमें से टीम ने सिर्फ एक ही मैच हारी है, वो ये वाला मैच हारे, अदरवाइज अभी तक आठ सात नौ में से आठ मैच इन्होंने विन किए हैं। इसलिए पॉइंट टेबल में नंबर वन पे टीम है और यहाँ पे इसलिए मैं इसको फेवरेट भी बोल रहा था थोड़ा। और इनकी टीम ने आप देखोगे तो दो एक बार 180 से ऊपर, एक बार एक सौ पचानवे से ऊपर, एक बार 160, 177, तो अच्छे स्कोर इनकी टीम ने किए हैं। और विकेट लॉस और विकेट टेकन ध्यान रख के चलना इंपॉर्टेंट रहने वाले। विकेट लॉस का मतलब है टीम ने नौ मैचेस में छियासठ विकेट खोए हैं, तो उनकी जो दूसरी टीम है उन्होंने सिर्फ छप्पन विकेट खोए हैं, तो इन्होंने कंपेरेटिवली ज़्यादा विकेट्स खोए हैं यहाँ पे DAT की टीम से। तो इससे पहले इनकी टीम के भले ही विकेट ज़्यादा खो रहे हैं पर इनकी टीम स्कोर ज़्यादा कर रही है, बट यहाँ पे विकेट्स भी खो रहे हैं, तो दूसरी टीम जो है DAT की टीम के उनके बॉलर्स को फायदा मिल सकता है। नौ विकेट नौ से डिवाइड करोगे तो ऑन एन एवरेज सात से आठ विकेट पर मैच खोते हैं। विकेट टेकन के बारे में बात किया है तो आठ से आठ विकेट पर मैच लेते हैं। तो बॉलिंग के मामले में दोनों टीम सेम है, बट बैटिंग के मामले में देखोगे तो DAT की टीम थोड़ी कम विकेट्स खोए, बट स्टिल बोलूँगा RUR की टीम ने ये है कि भले ही विकेट्स खो रहे हों बट ये स्कोर है वो ज़्यादा मारते हैं, एक सौ अस्सी, एक सौ सत्तर, एक सौ साठ के आसपास। DAT की टीम क्या है, भले ही विकेट्स ना खोते हो बट वो एक सौ तीस, एक सौ चालीस के आसपास अटक के रह जाते हैं, क्योंकि इनकी टीम में सिर्फ एक दो प्लेयरों को छोड़ के कुछ खास कंट्रीब्यूशन बैटिंग में किसी ने किया नहीं है। इनकी टीम में ऊपर से लेकर नीचे तक हो गए तो कंट्रीब्यूशन करने वाले बहुत प्लेयर अवेलेबल है।
बाकी है पॉसिबल प्लेइंग इलेवन जी बर्गर अभी तक मैं बोलूँगा कि और मतलब one of the most consistent player रहा। आपको ऑलराउंडर सेक्शन में दिया बट एक बैट्समैन है चौबीस, तीस, नौ, बत्तीस, चालीस, चौवालीस, इकतीस, नौ। तो देख रहे हो यहाँ पे तीस, चालीस तीस, चालीस ऑलमोस्ट कंसिस्टेंटली हर मैच में कर रहा है तो इसलिए सेफ बन सकता है ऑप्शन बैटिंग सेक्शन में ओपनिंग करने आ रहा है। जैड अमानत लास्ट के कुछ मैच से खेल रहा है बट क्या बैटिंग कर रहा है? चालीस, छियासठ, पच्चीस, बीस, आठ, पैंतालीस फॉर्म में है। बैटिंग सेक्शन में one of the safe option आपके लिए रहने वाला है। डब्ल्यू अली के लास्ट के तीन चार मैचेस कुछ अच्छे नहीं रहे हैं, क्योंकि स्टार्टिंग के मैचेस अच्छे रहे थे, जहाँ तीन से चार ओवर हर मैच में कर रहा था। विकेट्स भी निकाल रहा था और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूशन कर रहा था, जैसे कि यहाँ बाईस मारे, यहाँ पच्चीस मारे, यहाँ छियालीस मारे, यहाँ बाईस मारे। विकेट में यहाँ एक विकेट, यहाँ एक विकेट, यहाँ दो विकेट, यहाँ दो विकेट निकाले। बाकी देखोगे तो लास्ट चार मैच कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं है, सात रन, एक रन, तीन रन, आठ रन। बॉलिंग से एक ओवर ज़ीरो विकेट, दो ओवर ज़ीरो विकेट, दो ओवर एक विकेट, तीन ओवर एक विकेट। तो लास्ट स्टार्टिंग के इसके चार मैच अच्छे रहते बट उसके बाद देखोगे तो कुछ अच्छे नहीं रहे लास्ट के चार पाँच मैचेस। तो स्टिल मैं इसको टीम में एज अ प्लेयर लेने वाला बट आपको ग्रैंड लीग में चाहो तो वाइस कैप्टन से देखते हो डब्ल्यू एल को। फ़र्स्ट डाउन बैटिंग कर रहा है, बैटिंग भी कर रहा है, पर बॉलिंग भी कर रहा है। बॉलिंग में भले ही ओवर चार नहीं कर पर दो तीन ओवर कर रहा है। बाकी के केल ने भी अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन अभी तक किया, जिसमें साठ रन की एक अच्छी इनिंग खेली है, एक हाफ़ सेंचुरी इंक्लूड है। दो बार चालीस से ऊपर स्कोर किया, एक बार तीस से ऊपर स्कोर किया, तो एज अ बैट्समैन लेना चाहो तो टीम में ले सकते हो। बाकी नदीम मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, सबसे बड़ी बात क्यों? क्योंकि अभी जो रिसेंट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप गया उसमें आपने खेलते हुए देखा होगा मोहम्मद नदीम को और दूसरा प्लेयर है यहाँ पे कलीमुल्ला। तो ये दो प्लेयर मैं किसी भी कॉस्ट में टीम से मिस नहीं करने वाला और ये दो मेरे विकेट टेकर बॉलर रहने वाला और नदीम तो एक ऑलराउंडर है, ध्यान रख के चलना। तो नदीम मेरे लिए वाइस कैप्टनसी वगैरह के लिए एक अच्छे पिक बन सकता है, हर मैच में कंट्रीब्यूशन अच्छा कर रहा है, ग्यारह विकेट सोफा टूर्नामेंट में निकाल चुका है और साथ ही बैटिंग से भी अच्छा कंट्रीब्यूशन करता है, किसी में तेईस रन तो किसी में सत्ताईस रन मारे तो वाइस कैप्टनसी के लिए मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा कि इंटरनेशनल लेवल का प्लेयर है और एक बड़े मैच में अच्छा कर सकता है। नसीम खुशी एक ऐसा प्लेयर है यार, मैं बोलूँगा दो तीन मैचेस तो नसीम खुशी ने अपने दम पे जिताए, क्योंकि बहुत कम बॉलों में दस पंद्रह बॉलों में तीस चालीस रन कट जाता है, जैसे कि लास्ट मैच में पैंतीस रन मारे नेट आउट, सैंतालीस, तेईस, इकतालीस, उनतीस, तो कहीं ना कहीं जो उनका विकेट कीपर कैप्टन है नसीम खुशी वो इंपॉर्टेंट है। और साथ ही अभी रिसेंट टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में भी अभी नसीम खुशी को खेलते हुए देखा होगा, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर मेरे लिए बनने वाला विकेट कीपिंग सेक्शन में। बाकी का कैप्टन भी नसीम खुशी है। बाकी है जे रामानंदी, दो मैचेस रामानंदी के अच्छे रहते जहाँ चार विकेट यहाँ निकाले, तीन विकेट यहाँ निकाले थे। अभी तक टूर्नामेंट में नौ विकेट निकाल चुका है। मैं आपको थोड़ा रिकमेंड करूंगा कि GL में ट्राई कर सकते हो रामानंदी के लिए। बाकी एस शाह के बारे में बात की जाए तो एस शाह ने भी कुछ अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन किया एक दो मैचेस में। टोटल अभी तक दस विकेट सोबा टूर्नामेंट में निकाल चुका है और बॉलिंग से देखोगे तो तीन विकेट यहाँ, चार विकेट यहाँ। एज ऑन आप स्टेट्स चेकआउट कर सकते हो एस शाह के। थोड़ा ये ग्रैंड लीग के पिक रहने वाले रामानंदी और एस शाह, ध्यान रख के चलना, तीन से चार ओवर कर रही हैं। बाकी सनुत इब्राहिम जो मैं बोलूँगा, हाँ ध्यान रखना, हाँ कैप्टन इनका ध्यान रखना सनुत इब्राहिम में। बाकी सनुत इब्राहिम दो मैचेस में नहीं खेला तो वहाँ पे नसीम खुशी विकेट कैप्टनसी कर रहा था, तो यहाँ पे इनके पास दो विकेट दो कैप्टनसी के ऑप्शन अवेलेबल रहते हैं।
बाकी सनुत इब्राहिम ने भी नौ विकेट्स अभी तक निकाले हैं। थोड़ा मैं ग्रैंड लीग के लिए पिक करूंगा क्योंकि देखो सनुत इब्राहिम का बैटिंग से बिल्कुल अच्छा कंट्रीब्यूशन नहीं रहा टूर्नामेंट का, तो बैटिंग से एक्सपेक्टेशंस मत रखना सनुत इब्राहिम से। बॉलिंग में आपको एक दो विकेट निकाल के दे सकता है, बट बॉलिंग में भी फिर यह है कि लास्ट मैच में सिर्फ एक ही ओवर डाला, लास्ट दो मैच में दो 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 विकेट निकाले, बट उससे पहले बॉलिंग में सिर्फ कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं। तो यहाँ पे टोटल भले ही नौ विकेट निकाले पर बैटिंग से जीरो कंट्रीब्यूशन है, तो एक एज अ बॉलर ही मान के चलो यहाँ पे सनुत इब्राहिम को। और लास्ट मैच में तो बैटिंग में भी बहुत नीचे नहीं आ पाया था क्योंकि बैटिंग नहीं आ पाई थी, और तो इसलिए बोलूँगा कि थोड़ा GL टाइप के ऑलराउंडर में दिया हुआ है। कलीमुल्ला मेरे लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, भले ही जितना टीम इसको इग्नोर करे, दस परसेंट और दस विकेट अभी तक टूर्नामेंट में निकाल चुका है, चार ओवर तीन और चार ओवर कंफर्म करेगा हर मैच में। बाकी यहाँ पे एम पटेल उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ एक ही मैच में इसने तीन विकेट निकाले, अदरवाइज उतना इंपॉर्टेंट मिले रहने वाले नहीं है। डेथ ओवर्स में इनके लिए नदीम और कलीमुल्ला बॉलिंग करेंगे पंद्रह से बीस ओवर के बीच के स्लॉट में। बाकी यहाँ पे आई अली जूनियर वगैरह जो एक दो मैचेस खेले उतना कुछ खास कंट्रीब्यूशन आने तो इनको इग्नोर ही करना। बाकी इंपॉर्टेंट बोलोगे तो मेरे को लगता है बर्गर जिस तरीके से फॉर्म में चल रहा है तीस चालीस रन आपको करके दे सकता है। अमानत अच्छी फॉर्म में है। डब्ल्यू अली को लेने वाला हूँ, नदीम को, कैल को, खुशी को, और यहाँ पे बॉलिंग में कलीमुल्ला को। बाकी ग्रैंड लीग में आपको ट्राई करना है ये तीन प्लेयर, रामानंदी, एश शाह और एस इब्राहिम। इनकी टीम में ऑलमोस्ट सब प्लेयर को आप ट्राई कर सकते हो, सिर्फ एम पटेल को किसी टीम में ट्राई मत करना। और दूसरा ऑप्शन यहाँ पे अगर आपको किसी और को ट्राई नहीं करना तो मैं बोलूँगा कि यहाँ पे ग्रैंड लीग में ये तीन कर सकते हो। बाकी कलीमुल्ला, नदीम, यहाँ पे बर्गर, अमानत और डब्ल्यू अली को तो स्मॉल लीग में करना ही करना है। तो आपको एक स्मॉल लीग की टीम और तीन ग्रैंड लीग की टीम है, तो फटाफट से पहले स्मॉल लीग की टीम को करता हूँ आपके लिए डिस्कस। स्मॉल लीग की टीम को मैं RUR की टीम को फेवर करके बना रहा हूँ। देखो मैंने नसीम खुशी को लिया क्योंकि ऐसे अहमद की बैटिंग आप भी जाते तो कुछ खास कंट्रीब्यूशन करेगा नहीं, बैटिंग बॉर्डर बहुत नीचे है। और नसीम खुशी ऐसा प्लेयर दस पंद्रह बॉल ही मिल जाए तो तीस चालीस रन कर सकता है। खान को लिया, सेंचुरी कर चुका है, ओपनिंग कर रहा है यहाँ पे। एल रविंद्रा को लिया है, दो हाफ सेंचुरी मार चुका है टूर्नामेंट में। अमानत लास्ट पाँच से छः मैच में आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रही है। और आप एक एक ऑप्शन अवेलेबल है के के इसको आप जरूर ट्राई करना स्पेशल ग्रैंड लीग में। बाकी नेस्तर देम्बा वगैरह मैं इतना इंपॉर्टेंट बोलूँगा नहीं फिलहाल। बाकी और बैटिंग सेक्शन में कोई इंपॉर्टेंट पिक नहीं है। बाकी मैं लूँगा ऑलराउंडर सेक्शन में। मकसूद तो फिट नहीं है, अगर फिट होता है प्लेइंग इलेवन में आए तो हंड्रेड परसेंट इसको टीम में लेना, इवन कैप्टनसी भी मकसूद तो करना। फिर DAT की टीम को बोल सकते हो कि जीतने के थोड़े चांस ज़्यादा रह सकते हैं। बाकी मकसूद के ना होने से इनकी टीम वीक रहती है। डब्ल्यू अली को लिया, खबर अली को लिया, यहाँ पे जागरा को लिया, बर्गर को इसलिए लिया कि तो क्रेडिट का एडजस्टमेंट हो रहा है, दूसरा ओपनिंग कर रहा है और अभी तक कंसिस्टेंट है, तीस चालीस रन हर मैच में कर रहा है। सनुत इब्राहिम को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, रामानंदी को ग्रैंड लीग में ट्राई करना, पंद्रह से सोलह परसेंट सिलेक्शन रेट इन दोनों का, ठीक है। बाकी मैंने कलीमुल्ला को लिया, नदीम को लिया, यहाँ पे फयाज भट्ट को लिया, और यहाँ पे मैंने आपके पास ऑप्शन बताया मैंने एस शाह को आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना, उबैदुल्ला को आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना, क्योंकि मैं थोड़ा RUR की टीम को फेवर कर रहा हूँ। आपके पास जो ऑप्शन बचता है आप चाहो तो यहाँ पे बर्गर की जगह, डेफिनेटली बर्गर की जगह यहाँ पे आप उबैदुल्ला के साथ भी जा सकते हो, बट मैं थोड़ा पर्सनली यहाँ पे मैं RUR की टीम को थोड़ा फेवर करके चल रहा हूँ, थोड़ा यहाँ पे मुझे उबैदुल्ला ठीक है विकेट्स निकाले हैं, बट उतना रेगुलर कंट्रीब्यूशन नहीं रहा टीम का, एक मैच में करता है, बाकी दो तीन मैच फिर फ्लॉप जाते हैं। बाकी अश्विन पांड्या तो स्टार्टिंग के चार मैच का बिल्कुल बोलूँगा तो कुछ खास कंट्रीब्यूशन रहा नहीं है, तो फिलहाल मेरे पास लिमिटेड ऑप्शन यही बचते हैं, तो ये मेरी टीम रहेगी। कैप्टनसी मैं खबर अली को देख के जा रहा हूँ, ओपनिंग कर रहा है, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेगा। नदीम के साथ वाइस कैप्टनसी जा रहा हूँ, आपके पास जो ऑप्शन है वाइस कैप्टनसी के उसमें डब्ल्यू अली है, एस कुमार जाग रहा है, वो बाकी ये दो ऑप्शन अच्छे रहेंगे। फिलहाल मैंने ये टीम बनाई, ग्रैंड लीग की टीम वन जो रहेगी वो ये रहने वाली है मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए। यहाँ पे ग्रैंड लीग की टीम वन आप ये क्रिएट कर सकते हो। ग्रैंड लीग की टीम टू के बारे में बात करें तो ग्रैंड लीग की टीम टू ये रह सकती है। ग्रैंड लीग की टीम थ्री के बारे में बात करें तो ग्रैंड लीग की टीम थ्री आप ये क्रिएट कर सकते हो। बाकी small league plus grand league की जो फाइनल अपडेटेड टीम होगी मैं आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लेना। उसका लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट में मिल जाएगा, सबसे ऊपर ब्लू कलर का लिंक होगा, जैसे उस पर क्लिक करोगे टेलीग्राम चैनल ओपन हो जाएगा, देन उसको आपको ज्वाइन कर लेना है। तो ध्यान रखना, अगर आपको हमारे टेलीग्राम के सही और ओरिजिनल वाले चैनल के साथ जुड़ना है तो आपको लिंक का ही यूज़ करना पड़ेगा जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट में दिया हुआ है। तो ध्यान से टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना जैसे मैंने आपको बताया। तो मिलता है फिर फाइनल टेलीग्राम पे। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।